हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल careertechfunda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में हम लाए हैं CITS entrance exam के लिए जो Cosmetology Trade में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज चल रही थी, उसी के अंतर्गत ये आज की हमारी आठवीं क्लास है। इससे पहले की सात क्लासेस हो चुकी हैं जिसे आप playlist में जाकर देख सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए आगे ऐसी ही क्लासेस पाने के लिए और CITS से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, मेकअप में लिप कलर का उपयोग कब किया जाता है? मेकअप करने के स्टेप्स होते हैं आ, कि आ, आप हर एक प्रोडक्ट कब यूज करते हैं, ठीक है। तो उन स्टेप में जो है लिप कलर जो है वो सबसे लास्ट में यूज किया जाता है, सबसे अंत में जो है लिप कलर का यूज किया जाता है। अब अगर हम मेकअप स्टेप्स की बात करें तो सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप क्या-क्या यूज हम करते हैं, ठीक है। मेकअप स्टेप की बात करें तो इसमें सबसे पहले आप क्या यूज करते हैं, मॉइस्चराइजर का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? मॉइस्चराइजर का यूज करते हैं। ये आपके फेस को क्या करता है, मॉइस्चराइज करता है। मॉइस्चराइजर के तौर पर आप क्या यूज कर सकते हैं, आप आ, कोई आ, सीरम यूज कर सकते हैं या तो ऑयल का भी यूज कर सकते हैं मॉइस्चराइजर के लिए, या फिर आप आ, कोई क्रीम यूज कर सकते हैं जो आप रेगुलर यूज करते हैं, डे या नाइट वाली क्रीम, ठीक है। अब नेक्स्ट आपका क्या है, मॉइस्चराइजर के बाद आप प्राइमर का यूज करेंगे, ठीक है। मॉइस्चराइजर के बाद प्राइमर का यूज करेंगे। प्राइमर क्या करता है, आपके मेकअप को देर तक लॉन्ग लास्टिंग सेट करता है। थर्ड स्टेप में क्या यूज करेंगे, लिक्विड फाउंडेशन का यूज करेंगे, ठीक है। थर्ड स्टेप में लिक्विड फाउंडेशन का यूज करेंगे। लिक्विड फाउंडेशन के बाद आप क्या यूज करेंगे, लिक्विड फाउंडेशन के बाद आप जो है यहाँ पर कंसीलर का यूज करेंगे। कंसीलर क्या करता है, कंसीलर जो है आपके डार्क सर्कल, जो डार्क एरिया है फेस पे, उसको क्या करता है, यहाँ पर कंसीलर उसको हाइड करने का काम करता है। अगर कोई पिंपल के दाग धब्बे हैं तो उसको हाइड करने का काम कौन करता है, कंसीलर करता है। देन फिफ्थ स्टेप पे आप क्या यूज करेंगे, फाउंडेशन पाउडर यूज करेंगे, जिसे क्या कहते हैं, सेट पाउडर भी कहते हैं। फाउंडेशन पाउडर का यूज करेंगे, ठीक है। फाउंडेशन पाउडर का यूज करेंगे। देन इसको आप क्या बोलते हैं, और इसको आप सेट पाउडर भी बोलते हैं।
नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप में आप क्या यूज करेंगे, फाउंडेशन पाउडर का यूज करने के बाद आप ब्राउन्जर का यूज करेंगे, ठीक है। ब्राउन्जर क्या करता है, ब्राउन्जर का यूज करेंगे। ब्राउन्जर क्या काम करता है, जो आपके फेस पर एक्स्ट्रा मेकअप हो गया, एक्स्ट्रा पाउडर्स वगैरह हो गया है, उसको साफ करने का काम ब्राउन्जर करता है, ठीक है। सेवेंथ स्टेप में आप क्या यूज करेंगे, सेवेंथ स्टेप में आप ब्लश का यूज करेंगे। ब्लश को कहाँ अप्लाई किया जाता है, जो अपर चिक्स होती हैं वहाँ पर ब्लश का यूज करते हैं। ब्लश के लिए आप पिंक शेड का यूज कर सकते हैं और भी शेड्स आते हैं ब्लश के लिए, उसको अप्लाई कर सकते हैं आप, ठीक है। एट्थ स्टेप में ब्लश के बाद आप क्या हाइलाइटर का यूज करेंगे, हाइलाइटर का यूज करेंगे, ठीक है। हाइलाइटर क्या करता है, आपके चेहरे पर एक्स्ट्रा ग्लो लाता है, ठीक है। हाइलाइटर का काम करता है, फेस पर एक्स्ट्रा ग्लो लाता है, चमक लाता है, उसको हाईलाइट करने का काम करता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या यूज करेंगे, हाइलाइटर के बाद आप आई आई मेकअप का यूज यहाँ पर करेंगे, ठीक है। आई मेकअप में सबसे पहले आई शैडो को अप्लाई करेंगे, ठीक है, आई शैडो का अप्लाई करेंगे। देन उसके बाद आप आईलाइनर का यूज करेंगे। देन इसके बाद मस्कारा का यूज करेंगे। फिर लास्ट में आप लिप कलर का यूज करेंगे, यानी लिपस्टिक का यूज करेंगे, लिप कलर का यूज करेंगे। और सबसे लास्ट में आप सेट स्प्रे का यूज करेंगे। सेट स्प्रे क्या करता है, आपके मेकअप को सेट कर देता है और आ, आपका मेकअप जो होता है वो लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है, ज़्यादा देर तक टिका रहता है एज इट इज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मेकअप शुरू करने के लिए किस कॉस्मेटिक उत्पाद का उपयोग किया जाता है, यानी to start makeup which cosmetic product is used. Makeup को स्टार्ट करने के लिए इसमें आ, जैसा कि मैंने बताया कि मॉइस्चराइजर का यूज करते हैं, लेकिन मॉइस्चराइजर यहाँ कहीं नहीं दिख रहा है। मॉइस्चराइजर के बाद क्या अप्लाई करते हैं, प्राइमर का अप्लाई करते हैं। अब प्राइमर भी हमारे ऑप्शन में नहीं है। और प्राइमर के बाद आप क्या यूज करते हैं, फाउंडेशन का यूज करते हैं। और फाउंडेशन जो है आपके यहाँ ऑप्शन में दे रखा हुआ है, तो यहाँ पर फाउंडेशन पर आप टिक कर देंगे और फाउंडेशन ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पार्टी मेकअप में किस प्रकार के सौंदर्य उत्पाद का उपयोग होता है?
जो आप पार्टी मेकअप करते हैं यानी जो आपका हैवी मेकअप होता है उसमें किस प्रकार के कॉस्मेटिक उत्पाद, सौंदर्य उत्पाद का यूज होता है? तो जो बेस क्रीम होता है यानी बेस क्रीम को ही क्या कहते हैं, फाउंडेशन कहते हैं, उसी उसका यूज करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारी मेकअप यानी हैवी मेकअप बेस के लिए किसका उपयोग किया जाता है? हैवी मेकअप बेस के लिए किसका यूज करते हैं? यहाँ पर पेन केक का यूज करते हैं, ठीक है, पेन केक का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस प्रकार की मेहंदी का आकार भारत में अधिक प्रयोग किया जाता है? तो जो फ्लोरल टाइप की मेहंदी होती है, ठीक है, मेहंदी में आप कई सारी डिजाइन्स यूज कर सकते हैं, लेकिन जो इंडिया में यूज होता है सबसे ज़्यादा वो कौन सी डिज़ाइन होती है? फ्लोरल डिज़ाइन होती है। फ्लोरल डिज़ाइन मतलब जो आपके फ्लावर्स वगैरह डिज़ाइन किए जाते हैं हाथों में, उस टाइप का यहाँ पर डिज़ाइन किया जाता है इंडिया में मैक्सिमम। अब यहाँ पर ज्योमेट्रिकल शेप्स का एप्लीकेशन हाथों की मेहंदी के डिज़ाइन में करते हैं करते हैं, लेकिन बहुत कम किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, floral type design. Next question की ओर चलते हैं। मेहंदी डिजाइन कहाँ पर की जाती है, बनाए जाते हैं? मेहंदी डिजाइन जो होते हैं वो कहाँ पर बनाए जाते हैं? तो आपको पता होगा कि हाथों और पैरों में ही मेहंदी डिजाइन्स बनाए जाते हैं और बाल में सिर्फ मेहंदी लगाई जाती है। तो हाथ और पैरों में डिजाइन्स बनाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मेहंदी के आकार किन देशों में आ, की जाती है, यानी which country henna designing is done, ठीक है, मे, हे, जो मेहंदी की डिजाइन्स होती है वो किन देशों में लग, आ, लगाई जाती है, ज़्यादा यूज की जाती है? तो यहाँ पर इंडिया में और पाकिस्तान और मोरक्को जो देश है, कंट्री हैं, वहाँ पर मेहंदी डिज़ाइंस की जाती हैं। लेकिन आजकल क्या चल रहा है कि आपके फॉरेनर्स भी आते हैं यहाँ विजिट करने और यहाँ की ट्रेडिशनल चीज़ों से वो क्या होते हैं, लुभान्वित होते हैं, तो वो भी जो है अपने यहाँ जाकर इन मेहंदी डिज़ाइंस का यूज करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। फर्स्टली कौन, भारत, पाकिस्तान और मोरक्को कंट्री जो है मेहंदी डिज़ाइंस का यूज करते हैं। मेहंदी का पाउडर डिज़ाइन के लिए किस उत्पाद से मिलाकर उपयोग किया जाता है? मेहंदी डिज़ाइन का जो पेस्ट होता है, पाउडर होता है, उसका पेस्ट बनाने के लिए किसका, किसको मिलाया जाता है? तो पानी मिलाकर जो है मेहंदी का पेस्ट या घोल आप तैयार करते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मेहंदी का पौधा किस प्रकार का रंग प्रदान करता है? जो मेहंदी का पौधा होता है जिसको आप नेचुरल मेहंदी कहते हैं, वो किस वो कौन सा कलर आपका प्रदान करता है, कौन से रंग प्रदान करता है? तो मेहंदी के जो पेड़ होते हैं उसके पत्ते को पीस कर जो है मेहंदी का पेस्ट तैयार किया जाता है और वो कैसा कलर देता है? गाढ़ा लाल रंग देता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। टैटू डिजाइन का पहला काम क्या है? टैटू भी डिजाइन करने के लिए स्टेप्स होते हैं, जो कि ये आ, सभी स्टेप्स दे रखे हैं, लेकिन क्या है, अरेंज नहीं है। तो टैटू डिजाइन करने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, टैटू के टैटू के लिए जो आप इक्विपमेंट्स यूज करेंगे, ठीक है, टैटू के लिए जो आप इक्विपमेंट्स यूज करेंगे उनको क्या करेंगे, सबसे पहले उनको साफ करेंगे, ठीक है। टैटू के लिए जो इक्विपमेंट्स यूज करेंगे उसमें सबसे पहले आप उन इक्विपमेंट्स को साफ करेंगे। देन उसके बाद क्या करेंगे, उन उन इक्विपमेंट्स को क्या करेंगे, व्यवस्थित करेंगे। यानी दूसरे नंबर पर क्या होगा, सामान को व्यवस्थित करना, to arrange material. Then third step में आप क्या करेंगे, टैटू के लिए जो जिस जगह पर आप टैटू बनवाना चाह रहे हैं उस जगह अगर बाल हैं तो उनकी क्या करेंगे, सफाई करेंगे, बालों को हटाएंगे वैक्सिंग के थ्रू या जो है और भी जो ऑप्शंस है उसके थ्रू बालों को रिमूव करेंगे। तो यहाँ पर ये टैटू के लिए त्वचा से बाल हटाना ये थर्ड स्टेप में आएगा। फिर क्या करेंगे, बाल हटाने के बाद उस जगह को आप साफ करेंगे, ठीक है, उस जगह को आप साफ करेंगे, यानी टैटू के लिए त्वचा को साफ करना ये आपका फोर्थ स्टेप होगा, ठीक है, टू सेव द एरिया. तो यहाँ पर जो है आपका टैटू डिजाइन करने का पहला काम क्या है, तो पहला काम है उपकरणों की कीटाणु रहित करना, यानी टू डिसइंफेक्ट द टूल्स. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। टैटू डिजाइनिंग के लिए कौन से सुरक्षात्मक कपड़ों का उपयोग किया जाता है? टैटू डिजाइनर जो होते हैं वो डिजाइन बनाते टाइम किसका यूज करते हैं, तो दास्तानों का यूज करते हैं, यानी ग्लव्स का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मेहंदी के क्या फायदे हैं? मेहंदी लगाने से क्या फायदे हैं? तो मेहंदी जो कर, क्या करता है, आपके बालों में शाइन प्रोवाइड करता है, ठीक है, चमक देता है, यानी शाइन प्रोवाइड करता है मेहंदी आपके हेयर को। और इसकी कोई रासायनिक प्र, जो है प्रक्रिया नहीं होती है, प्रक्रिया नहीं या रिएक्शन होना चाहिए, इसकी कोई रासायनिक क्रिया नहीं होती है, यानी किसी भी प्रकार का ये केमिकल इफेक्ट नहीं देता है, हमारे बालों के लिए कोई नुकसान ये नहीं पहुंचाता है, ठीक है। तो ये भी हो जाएगा। और क्या करता है, नेचुरल लाल रंग प्रोवाइड करता है, ठीक है, ये लाल रंग भी देता है। तो ये सभी ऑप्शन आपके सही हो जाएंगे कि बालों को शाइनिंग प्रोवाइड करता है और किसी भी प्रकार का इसमें केमिकल रिएक्शन नहीं होता है और क्या होता है, नेचुरली लाल रंग प्रोवाइड करता है। आजकल जो है मार्केट में बहुत सारे हेयर कलर आ गए हैं जो कि डाई आ गए हैं, जो कि केमिकली होते हैं, केमिकल से बनाए जाते हैं और वो क्या करते हैं, आपके सर के स्कैल्प जो है उसको भी हानि पहुंचाते हैं, आपकी आंखों को भी वो नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो यहाँ पर जो मेहंदी है, नेचुरल हिना जो है, वो आपको किसी भी प्रकार का रिएक्ट नहीं करता, रिएक्शन किसी प्रकार का नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मेहंदी के डिजाइन का प्रभाव कितने दिन तक रहता है? जो हाथों या पैरों में मेहंदी लगाई जाती है, डिजाइन बनाई जाती है, उस वो कब तक टिकी रहती है? तो लगभग दो सप्ताह तक ये आपके हाथों पर टिकी रहती है, दो सप्ताह तक ये दिखती है, धीरे धीरे इसका कलर जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, टू वीक्स तक ये मेहंदी की डिजाइन्स आपके हाथों में टिकी रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैक ब्रशिंग को किस नाम से जानते हैं? बैक ब्रशिंग को किस नाम से जानते हैं? रैटिंग से जो है बैक ब्रशिंग को जानते हैं, रैटिंग से। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालों पर बेस रोलर कब लगाया जाता है? बालों पर बेस रोलर कब लगाया जाता है? जब बालों को क्या बनाना हो, फ्लफी बनाना हो, ज़्यादा वॉल्यूम में दिखाना हो, तो बालों में बेस रोलर का यूज किया जाता है। उससे क्या होता है, आपके बाल फूले फूले दिखते हैं, उभरे हुए दिखते हैं, ठीक है, बालों को उभार देने के लिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कर्ली हेयर स्टाइलिंग में कौन सा पैटर्न बनता है? जो कर्ली हेयर स्टाइल होता है उसमें कौन सा पैटर्न बनता है? तो उसमें ऐसे एस एस का पैटर्न बनता है, ठीक है। कर्ली हेयर स्टाइल में कैसा पैटर्न बन रहा है? एस का पैटर्न बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फ्रेंच लेसिंग फ्रेंच लेसिंग को किस नाम से जाना जाता है? जो फ्रेंच लेसिंग होता है उसको किस नाम से जानता जाना जाता है? तो बैक कॉम्बिंग के नाम से जानते हैं। बैक कॉम्बिंग क्या होता है? कंघी को उल्टी दिशा में बाल बालों में जो कंघी करते हैं वो उल्टी दिशा में करना क्या कहलाता है? बैक कॉम्बिंग कहलाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। और इसी बैक बैक कॉम्बिंग को क्या कहते हैं? फ्रेंच लेंसिंग भी कहते हैं। Next question, thermal hair styling में बालों को कितने भागों में बाट, बांटा जाता है? जो थर्मल थर्मल हेयर स्टाइलिंग होती है उसमें बालों को कितने भागों में बांटा जाता है? तो चार भागों में बालों को बांटा जाता है। और ये थर्मल हेयर स्टाइलिंग क्या होता है?
इसमें जो है आपके जो इक्विपमेंट यूज होते हैं थर्मल हेयर स्टाइलिंग में, और वो आपके इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स होते हैं जो कि किससे चलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं, ठीक है। जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो किससे चलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं। ये थर्मल हेयर स्टाइलिंग के जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो क्या-क्या होते हैं, तो ब्लो ड्रायर होता है, ठीक है, ब्लो ड्रायर होता है, और क्या होता है, स्ट्रेटनर होता है, स्ट्रेटनर होता है, और क्या होता है, कर्लर भी होता है जो कि इलेक्ट्रिसिटी से चलता है। और इन सभी इक्विपमेंट से क्या उत्पन्न होता है, हीट उत्पन्न होती है, ठीक है। ये क्या उत्पन्न करते हैं, हीट उत्पन्न करते हैं, और इस हीट के माध्यम से आपके बालों में हेयर स्टाइलिंग की जाती है हीट के माध्यम से, ठीक है। हीट के माध्यम से क्या की जाती है, हेयर स्टाइलिंग की जाती है, ठीक है, हेयर स्टाइलिंग की जाती है हीट के माध्यम से। अब इन जो इक्विपमेंट्स हैं, जो भी टूल्स हैं हेयर स्टाइलिंग के लिए, इनका टेम्परेचर फिक्स होता है और वो टेम्परेचर एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग कितना होना चाहिए, 131 डिग्री फॉरेनहाइट से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा ये टेम्परेचर हुआ तो ये क्या करेगा, आपके बालों को जला सकता है, ठीक है। तो 131 डिग्री फॉरेनहाइट जो है इस, इन इक्विपमेंट्स का टेम्परेचर मैक्सिमम टेम्परेचर होता है, इससे ज़्यादा टेम्परेचर पर इसको सेट नहीं किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बालों में फुलाव देने के लिए क्या आवश्यक है, ठीक है, बालों को फुलाव देने के लिए क्या आवश्यक है, तो बालों में फुलाव देना किसके माध्यम से, कर्लर के माध्यम से, या फिर आप जो रोलर होता है उसका यूज करके बालों में फुलाव दे सकते हैं, यानी वॉल्यूम दे सकते हैं, फ्लफी बना सकते हैं बालों को। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेयर स्टाइलिंग में विभिन्न भागों को अलग दिखाने के लिए कौन से उत्पाद का प्रयोग करते हैं, ठीक है, यानी to get visible layers in hair styling which cosmetics is use, ठीक है। तो यहाँ पर सेटिंग लोशन का भी यूज करते हैं, मूस का भी यूज करते हैं और हेयर स्प्रे का भी यूज करते हैं हेयर स्टाइलिंग में विभिन्न भागों को अलग-अलग दिखाने के लिए, ठीक है। और ये मूस क्या होता है, मूस होता है आपके हेयर स्टाइल को लॉन्ग लास्टिंग बनाता है, लंबे समय तक हेयर स्टाइल बनी रहती है, ठीक है, लंबे समय तक जो है हेयर स्टाइल बनी रहती है, हेयर स्टाइल लॉन्ग लास्टिंग।
तो यहाँ पर उपरोक्त सभी यानी ऑल ऑफ दिस जो है हेयर स्टाइलिंग कॉस्मेटिक्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फ्रेंच लैसिंग को किस नाम से जाना जाता है? जो फ्रेंच लैसिंग होती है उसको किस नाम से जाना जाता है? ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। बैक कॉम्बिंग के नाम से जानते हैं। और बैक कॉम्बिंग मैंने बताया क्या होता है, बालों में उल्टी दिशा में कॉम्ब करना, कंघी करना बैक कॉम्बिंग कहलाता है। छोटे बालों को सेट करने के लिए किस स्टाइलिंग उत्पाद का प्रयोग किया जाता है? छोटे बालों को सेट करने के लिए हम सेटिंग लोशन का यूज करते हैं, ठीक है। जिनके छोटे बाल होते हैं उनको सेट करने के लिए, और अधिकतर क्या बॉयज जो होते हैं सेटिंग लोशन का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल के अध्ययन अध्ययन रूप और देखभाल को क्या कहते हैं? यानी what do you call study of hair, its disease and care, ठीक है। तो इसको ट्राइकोलॉजी कहते हैं। जिस प्रकार से जीव विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है, बायोलॉजी कहलाता है, उसी प्रकार से हेयर का अध्ययन जिस जिसमें होता है उसको क्या कहते हैं, ट्राइकोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पारंपरिक केश सज्जा यानी ट्रेडिशनल हेयर स्टाइल में हेयर डिजाइन का क्या अर्थ है? जो पारंपरिक हेयर स्टाइल होता है, ट्रेडिशनल हेयर स्टाइल होता है, उसमें क्या, उसका क्या अर्थ है? आपके बालों को ज़्यादा दिखाना, घना दिखाना, लंबा दिखाना ही जो है ट्रेडिशनल हेयर स्टाइल का अर्थ होता है, यानी उभारना या फिर मोर वॉल्यूम, ठीक है, मोर वॉल्यूम, ठीक है। जो पहले की औरतें थी उनका बाल क्या होते थे, लंबे होते थे, घने होते थे, और आ, मतलब ये ट्रेडिशनल हेयर स्टाइलिंग है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालों को ब्रश करने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? बालों पर ब्रश करने का सबसे अच्छा तरीका है हेयर ब्रश को लगातार चलाना, ठीक है। हेयर ब्रश को लगातार चलाना जो है सबसे अच्छा तरीका माना जाता है बालों पर ब्रशिंग का। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्विस्टिंग स्टाइलिंग की कौन सी तकनीकी है? ट्विस्टिंग स्टाइलिंग क्या है? जो बालों में चोटी करना होता है वो क्या कहलाता है, ट्विस्टिंग स्टाइलिंग कहलाता है। और ये कैसा है, कैसी तकनीकी है? ट्रेडिशनल तकनीकी है, पारंपरिक तकनीकी है। बालों में ट्विस्टिंग यानी बालों को गूंथना। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेयर स्टाइलिंग किन कारणों पर निर्भर करती है? हेयर स्टाइलिंग किन कारणों पर निर्भर करती है? तो सर की स्थिति पर निर्भर करती है, बालों की लंबाई पर और उसके वॉल्यूम पर भी निर्भर करती है हेयर स्टाइल, बालों के सॉफ्टनेस पर भी निर्भर करती है, बालों के सॉफ्टनेस पर, यानी इन तीनों तीनों चीजों पर हेयर स्टाइलिंग आपकी डिपेंड होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
बढ़िया बनावट के बाल पर कर्ल को अधिक देर तक स्थिर रखने के लिए किस उत्पाद का यूज किया जाता है? ठीक है, बालों पर बालों पर स्टाइलिंग को अधिक देर तक बाल जो है हमारे जो भी स्टाइल बनाया वो अधिक देर तक टिका रहे उसके लिए क्या करते हैं यूज? मूस का यूज करते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका बी सी सही हो जाएगा, मूस। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्न में से कौन सा ड्रायर का अटैचमेंट है? ठीक है, ड्रायर ड्रायर का अटैचमेंट क्या है? तो ये नोजल है। ठीक है, नोजल है या इसी को आप कह सकते हैं रोलर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। इसके माध्यम से फिर क्या हेयर ड्रायर को चला जा चलाया जाता है और बाल आपके सूख भी जाते हैं जल्दी और उस पर क्या होता है आप कोई इसी स्टाइल भी बना सकते हैं उसके माध्यम से। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉफ्ट प्रेस के दौरान कितने प्रतिशत तक सीधे होते हैं आपके बाल? जो सॉफ्ट प्रेस होता है उसके उस दौरान जो है आपके बाल कितने परसेंट तक स्ट्रेट होते हैं, कितने परसेंट तक सीधे होते हैं? तो 60 टू 70 परसेंट तक जो है ये आपके बालों को स्ट्रेट करता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्न में से कौन सा थर्मल उपकरण है? इसमें से कौन सा जो है थर्मल उपकरण है? तो हॉट रोलर जो है वो थर्मल इक्विपमेंट है। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा और ये इलेक्ट्रिसिटी से चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, घुंघराले बालों को सुखाने के लिए निम्न में से किस थर्मल उपकरण का यूज किया जाता है? घुंघराले बालों को जल्दी सुखाने के लिए किसका यूज किया जाता है? डिफ्यूजर का यूज किया जाता है। यहाँ पर डिफ्यूजर का यूज घुंघराले बालों को जल्द से जल्द सुखाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हेयर ड्रायर कितने प्रकार के होते हैं? जो हेयर ड्रायर होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं? तो ये दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से हेयर ड्रायर आपके दो टाइप्स के होते हैं? हैंड ड्रायर, ठीक है, हैंड ड्रायर और दूसरा क्या है आपका पेडेस्टल ड्रायर। दूसरा क्या है? पेडेस्टल ड्रायर, या इसी को एक और नाम से जानते हैं कॉमर्शियल ड्रायर। किस नाम से जानते हैं? कॉमर्शियल ड्रायर के नाम से जानते हैं। ठीक है, हैंड ड्रायर और पेडेस्टल ड्रायर या कॉमर्शियल ड्रायर। हैंड ड्रायर क्या होता है? ये आपका बालों को सुखाने में अधिक समय लेता है, मोर टाइम टेकिंग। ठीक है, अधिक समय लेता है और आ, इसको सुखाने में अधिक वर्क करना पड़ता है, मेहनत अधिक लगती है। ठीक है, अधिक मेहनत लगती है।
हैंड ड्रायर से बालों को सुखाने में। वहीं अगर पेडेस्टल ड्रायर का आप यूज करते हैं तो ये क्या है, ऑटोमेटिकली आपका चलता है और ये क्या करता है, कम समय में बालों को सुखा देता है इजीली, ठीक है, इजी टू यूज। तो यहाँ पर हेयर ड्रायर आपके दो टाइप्स के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिक सीधे बालों को किस प्रकार की थर्मल स्टाइलिंग दी दी जा सकती है? अधिक सीधे बाल जो आपके एकदम स्ट्रेट बाल होते हैं उनमें स्टाइलिंग देने के लिए आप क्रिम्पिंग का यूज कर सकते हैं। क्रिम्पिंग स्टाइलिंग में क्या होता है, आपके बाल जो है हल्के से कर्ल होते हैं ऐसे, ठीक है, आपके बाल हल्के हल्के ऐसे कर्ल होते हैं। इस स्टाइल को क्या कहते हैं, क्रिम्पिंग स्टाइल करते हैं, कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस हेयर स्टाइलिंग को करते समय ध्यान रखकर बालों को पूरी तरह से सुख सुखा जो है किस हेयर किस टाइप के हेयर, हेयर स्टाइल को करने में ये ध्यान रखा जाता है कि आपके बाल पूरी तरह से सूखे हों। तो जो थर्मल स्टाइलिंग है, थर्मल स्टाइलिंग को करते समय जो है आपके बाल ध्यान रखने चाहिए कि आपके बाल पूरी तरह से सूखे हुए होने चाहिए, नहीं तो क्या होगा, ये थर्मल स्टाइलिंग करने के बाद आपने जो भी स्टाइल किया है वो ज़्यादा देर तक टिका नहीं रहेगा, वो एक या दो घंटे में ही वापस से अपनी प्रारंभिक जो स्थिति होती है, इनिशियल स्थिति जो होती है, पोजीशन होती है बालों की, स्टार्टिंग में जैसे बाल होते हैं वैसे आपके हो जाएंगे। तो इस थर्मल स्टाइलिंग का फिर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा गीले बालों पर, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। तो ये रहा आज का हमारा थर्टी फाइव क्वेश्चंस, ठीक है। आई होप आपको ये questions CITS entrance exam में बहुत हेल्प करने वाले हैं। आ, ने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई क्लास के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।